हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल एस जे hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना।
ये बताओ खाना सबको पसंद आएगा? अच्छा लगेगा कि नहीं? अच्छा लगेगा?
यस। ये।
मेरे दोस्तो की पार्टी।
आज हमने बहुत सारी रेसिपी बना डाली अपने फ्रेंड के साथ में। आज हमने घर पे ही पार्टी कर ली। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अभी हमने लिया है उड़द की दाल, तो छिलके वाली उड़द की दाल है ये, और इसके छिलके ना निकाल दिए हैं। तो इसको हमने काफ़ी देर भिगो दिया था, चार पाँच घंटे भिगो दिया था, अच्छे से फूल गई। फिर इसको धुल दिया और सारे छिलके हमने निकाल लिया। अब हम लेंगे मिक्सी जार, तो इसमें हम डालेंगे दाल। तो हमने क्या-क्या बनाया तो रेसिपी शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में। तो ये उड़द की दाल हम पीस लेंगे और इसमें भी हम कुछ भी नहीं मिलाएँगे, सिर्फ इसको ऐसे ही पीस लेंगे। तो ये हमारी एकदम बढ़िया सी फाइन दाल हमारी तैयार हो गई। उड़द की दाल ये पिस गई, इतनी बारीक एकदम बढ़िया सी फिट गई है और अच्छे से फिट भी जाती है, इसमें फिटना अलग से ज़्यादा नहीं पड़ता है। और साथ साथ में ये पिस गई है, इतनी बढ़िया बारीक हुई है। तो इस, ये इस वाली दाल के हम बनाएँगे दही भल्ले। तो दही भल्ले के लिए हमने ज़्यादा बारीक दाल पीस ली है और इसीलिए इसमें हमने कोई मसाले कुछ भी नहीं इसमें ऐड किए हैं। तो निकाल लेते हैं ये पेस्ट हमारा बढ़िया सा दाल भल्ले का जो ना दही भल्ले जो बनाएँगे उसके लिए ये पेस्ट हमारा तैयार हो गया। दाल हमारी बढ़िया सी पिस गई है और इससे ना इतनी जब बारीक पीसो तो इतने अच्छे से फिट जाती है कि ज़रूरत नहीं पड़ती फिर अलग से ज़्यादा फिटने की। तो बाकी बची हुई जो दाल है उससे हम बनाएँगे खट्टे वाले दही बड़े, तो इसको भी हम पीस लेंगे। लेकिन ये थोड़ा सा ना इसको थोड़ा सा मोटी पीसेंगे, बहुत ज़्यादा इस, इतनी बारीक नहीं पीसेंगे जितनी ये वाली पीसी। साथ में हम इसमें डाल देंगे अदरक और हरी मिर्ची डाल देंगे। तो इस वाली दाल में हम डाल देंगे अदरक, तो चार पांच टुकड़े हमने डाल दिया, अदरक थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए तो। और साथ में हमने चार मिर्ची हरी ली है, तो इनको भी हम तोड़ के डाल देंगे इसमें।
और इसको भी हम पीस लेंगे। मसाले इसमें अभी हम नहीं ऐड करेंगे, मसाले बाद में इसमें ऐड करेंगे। तो ये वाली दाल भी हमारी पिस गई है, ये भी फाइन पिसी है। बहुत ज़्यादा इतनी नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी सी पिस गई है ये भी, बढ़िया सी। तो दोनों दालें हमारी बारीक पिस गई हैं, एक खट्टे वाले दही बड़े की और एक दही भल्ले की। तो दाल को हम रख देते हैं अभी साइड में। तो ये दाल हो गई हमारी तैयार, ये दही भल्ले की, ये खट्टे दही की। तो ये दाल रख देते हैं साइड में और स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं और गैस को करते हैं ऑन और इसको गर्म होने देते हैं। जब तक हमारी कढ़ाई गर्म होती है, हल्की लो फ्लेम पे है, इतनी देर में ना हम कढ़ी का घोल बना लेंगे। तो हम बनाएँगे कढ़ी। तो अभी हमने लिया है आधी कटोरी बेसन और इसमें डाल देंगे आधा कटोरा खट्टा वाला दही ना, ये बहुत ज़्यादा खट्टा दही है, इसको डाल देंगे और इसी में थोड़े से मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जो मसाले हैं ना बेसिक, तो बस इसमें डाल देंगे। तो धनिया पाउडर भी डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल देंगे, भुना जीरा पाउडर भी थोड़ा सा डाल दिया है। तो ये मसाले जो हमारे बेसिक वाले होते हैं, हल्दी, मिर्चा, धनिया और गरम मसाले, इनको डाल देंगे और दही के साथ इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छा सा, अगर एक साथ पानी डाल देंगे तो गुठलियाँ बन जाएँगी, फिर बढ़िया सा हमारा नहीं और दही भी नहीं अच्छे से फिटेगा। तो इसको अभी हम फेंट लेंगे पानी से, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के फेंट लेंगे। दही अच्छे से फिट जाना चाहिए, क्योंकि कढ़ी बनाएँगे तो कढ़ी के लिए ना दही अच्छा सा फिटा हुआ होना चाहिए। और इसमें अब हम डाल देंगे खूब ढेर सारा पानी, तो कटोरा भर देंगे बिल्कुल। तो इससे हम बनाएँगे कढ़ी, एकदम बढ़िया सी चटपटी वाली कढ़ी रेसिपी बनाएँगे। तो भर देते हैं इसको पानी से और रखते हैं साइड में इसको। इसमें भी मसाले हमारे काफ़ी ऐड हो गए हैं, जो भी मसाले हमें चाहिए थे। तो ये भी फिट गया है, बेसन हमारा हो गया है, तैयार हो गया है। अब कढ़ाई भी गर्म हो गई है और डाल देते हैं इसमें सरसों का तेल। तो साथ में हमने सरसों का तेल जैसे गर्म हुआ, जीरा और हींग डाल दिया है। जीरा हींग का तड़का लगाएँगे और साथ में डालेंगे प्याज। तो आज हम बनाएँगे प्याज वाली कढ़ी, मसालेदार प्याज वाली कढ़ी बनाएँगे। तो प्याज को हम थोड़ा भून लेते हैं, हल्का सुनहरा होने तक हम प्याज को भून लेते हैं। और जैसे हल्का प्याज भूनने लगा तो इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्ची। तो तीन हरी लाल मिर्ची डाल दिया है और थोड़े से हमने कड़ी पत्ते भी इसमें डाल दिए हैं। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसको भी डाल देंगे। अदरक लहसुन हमने पीस के रख लिया, क्योंकि फेस्टिवल शुरू हो रहे हैं और ज़रूरत लगती है तो इस तरह से हम पीस के रख लेते हैं, इसीलिए रख लेना चाहिए।
हर किसी को तो फेस्टिवल में ना थोड़ा जल्दी होती, जब बनाने की होती तो पीसना नहीं तुरंत पड़ता है और अच्छे से हमारा पेस्ट मिल जाता है। अदरक, लहसुन, धनिया जैसे ना ये मसाले थोड़े से ऐसे होते हैं तो हमने अदरक और लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट बना के रख लिया है तो इस भी डाल दिया है साथ में। तो ये हो गए हमारे मसाले वाली बढ़िया से कढ़ी के लिए। तो अभी इनको हम भून लेते हैं। प्याज भी हल्का सा गोल्डन हो गया है और अदरक लहसुन का जो पेस्ट था वो भी बढ़िया सा भुन गया है, खुशबू बहुत अच्छी आने लगी। अब इसमें ना थोड़ी सी हल्दी हम और डाल देंगे, क्योंकि कढ़ी में हल्दी चाहिए अच्छी। हल्दी का जब तक कलर नहीं आता तो कढ़ी भी अच्छी नहीं लगती है। और मसाले तैयार हो गए। अब हम इसमें जो घोल बना के रखे हैं बेसन का, वो डाल देंगे। सारा घोल डाल देंगे हम बेसन का इसमें और डाल देंगे थोड़ा सा पानी और डाल देंगे इसमें। तो ये हमारा घोल बढ़िया सा हो गया है। कढ़ी हमारी छौंका लग गया है, कढ़ी में तड़का लग गया है। तो ये मसाले वाली जो प्याज वाली होती है ना, वो वाली आज हमने कढ़ी बनाई। बिना लहसुन प्याज की भी बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी बिना मतलब प्याज वाली भी बनाते हैं। तो अभी पानी हमने इसमें और डाल दिया, क्योंकि कढ़ी में जितना ज़्यादा पानी होता है वो धीमी धीमी जितनी पकती रहती है, जब जितना पानी हो उससे जब आधी रह जाती कढ़ी का टेस्ट तभी आता है। इसको काफ़ी देर पकाना पड़ता है, टेस्ट तभी बढ़िया सा आता है। तो इसको हम चलाते रहेंगे थोड़ा सा और बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। और साथ में अब हम ना इसकी पकौड़ी के लिए बेसन तैयार करते हैं। तो प्याज वाली पकौड़ी इसमें डालेंगे। तो बेसन लिया है, प्याज भी हमने लंबे साइड में काट काट लिया है, तो प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे। तो दो प्याज हमने काटे हैं जितने मुझे पकौड़ी चाहिए। और इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे, तो धनिया पत्ती भी हमने डाल दिया है और साथ में डालेंगे मसाले थोड़े से। तो धनिया पाउडर हमने थोड़ा सा इसमें डाला, हल्दी पाउडर डालेंगे और लाल मिर्च, गरम मसाला, जो बेसिक मसाले हैं बस वही वाले इसमें भी हम डालेंगे पकौड़ी में। इसमें साबुत जीरा थोड़ा सा डाल देंगे, पकौड़ी है तो इसमें थोड़ा सा साबुत जीरा, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और साथ में डालेंगे हींग। हींग बेसन में तो बहुत ज़रूरी है। उसके साथ में हम डाल देंगे थोड़ी सी अजवाइन, तो थोड़ी सी चुटकी भर हमने अजवाइन भी डाल दिया है। और जो इस पेस्ट है ना अदरक लहसुन वाला, तो उसको भी हमने डाल दिया। अदरक लहसुन मिर्ची का ये भी पेस्ट हमने थोड़ा सा इसमें डाल दिया, फ्लेवर आ जाएगा अच्छा पकौड़ियों का। और नमक डालेंगे तो जो है स्वाद के अनुसार, और थोड़ा सा पानी डाल के इसका पकौड़ी वाला जो घोल है ना वो बनाएंगे थोड़ा सा, बहुत पतला नहीं रखेंगे। तो प्याज वाली पकौड़ी और कढ़ी में डालेंगे आज प्याज वाली पकौड़ी। तो प्याज वाली कढ़ी आज हम बनाएंगे मसालेदार चटपटी वाली सी।
थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के ना इसका हम बना लेंगे। तो बढ़िया से ये हमारे प्याज और बेसन अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम देख लेते हैं उधर साइड में हमारी कढ़ी पक रही है तो साथ साथ में हम चलाते जा रहे थे, कढ़ी भी देखते जा रहे थे कि कहीं ऐसा ना हो, कहीं उबल जाए, क्योंकि कढ़ी में उबालना बहुत जल्दी आता है। तो कढ़ी भी देखते जा रहे थे, उधर साथ साथ में तैयारी करते जा रहे थे, क्योंकि भाई सभी का जब पार्टी है तो अच्छे से ऑर्गेनाइज करना है। तो कढ़ी में उबाल अच्छा आ गया है और अब हम इसको रख देंगे दूसरी साइड में पकने के लिए तो ये धीमी धीमी पकती रहेगी। तो कम से कम ये तीस मिनट पकेगी, तब जाके हमारी कढ़ी अच्छी बनेगी। तीस मिनट तो ज़रूर ज़रूर पकाएँगे इसको, तभी हमारी कढ़ी बढ़िया बनेगी। लो फ्लेम पे इसको धीमे धीमे आँच पे बिल्कुल पकने देंगे। और अब इस साइड में हम क्या करेंगे, कढ़ाई चढ़ा देंगे, डालेंगे इसमें सरसों का तेल और बनाएँगे जो पकौड़ियाँ हैं ना, कढ़ी के लिए पकौड़ी बनाएँगे। तो तेल गर्म हो गया है, अब हम बना लेते हैं पकौड़ियाँ प्याज वाली। फ्रेंड्स, कभी इस तरह से ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है ये वाली कढ़ी, मसाले वाली और जो प्याज वाली होती है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। लेकिन हमारे ना बच्चों को भी ये वाली बहुत अच्छी लगती है। कभी कभी होता है ना, उन लोगों का भी मन होता है कि बिना प्याज लहसुन वाली तो वो उसको कहते हैं कि जैसे माता वैष्णो में मिलती है कढ़ी, वो वाली कढ़ी कभी कभी बनाया करो कभी कभी ये वाली बनाया करो। तो इस तरह के हम कढ़ी अलग अलग तरीके से बदल बदल के बनाते रहते हैं, जैसे सभी लोगों को पसंद आती है। जिस तरह से फरमाइश होती है, बस उसी तरह की हम बना देते हैं। तो साथ साथ में हमारी कढ़ी भी पकती जा रही है, उसको भी चलाना ज़रूरी बीच बीच में उसको भी चलाते जा रहे हैं और पकौड़ियाँ भी बना लेंगे। तो अभी एक बार में हमने इतनी पकौड़ियाँ निकाल ली है और जो बची हुई हैं वो भी बना लेंगे। जो बचा हुआ प्याज और बेसन का घोल है, इससे भी जो बची हुई पकौड़ी है ना, इनको भी अब बना लेंगे। तो सारी पकौड़ी हमारी बन गई हैं, एक साथ सारी हमने डाल दी है। और बेसन है, बहुत जल्दी पक जाती हैं पकौड़ियाँ बनने में तो टाइम नहीं लगता बिल्कुल भी। बस तीन चार मिनट में पकौड़ियाँ तैयार हो जाती हैं तो ये भी हो गई हैं। पकौड़ियों को लेते हैं निकाल।
सरसों के तेल में बनी हुई पकौड़ियाँ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो कढ़ी को देख लेते हैं, पकौड़ियाँ हमारी तैयार हो गई हैं और कढ़ी को भी देख लेते हैं। कढ़ी भी काफ़ी देर भरी कढ़ाई थी, पकते पकते आधी रह गई है। तो अब हम डालेंगे इस टाइम पे नमक डालेंगे। नमक पहले नहीं डालते हैं, दही होता है, फटने का भी डर रहता है कि कहीं फट ना जाए। वैसे तो कभी भी हमारी कढ़ी इस तरह से फटी नहीं है कि नमक डाला हो और फट गई हो, लेकिन फिर भी पर एहतियात के तौर पे हम बाद में ही कढ़ी डाल देते हैं। तो इस तरह से नमक डाल दिया है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और कढ़ी को पकने देते हैं बढ़िया सा धीमे धीमे आंच पे। तो अभी इसको हम और थोड़ी देर पकने देंगे और इसको कम करेंगे। और अब हम ना जब तक कढ़ी उधर पक रही है उसको बहुत टाइम लगेगा पकने में, तब तक हम करते हैं दूसरी तैयारी। तो ये हमने अभी मिला लेंगे इसमें मसाले जो हमने दाल फेंट के रखी है, पीस के रखी है। तो हींग और साबुत जीरा, नमक मिला लिया है और थोड़ा से मसाले इसमें मिला लेंगे। तो ये भुना जीरा का पाउडर इसमें डाल देंगे और धनिया पत्ती थोड़ी सी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा इसमें मसाले, दही दही बड़े बनाएँगे तो इसमें मसाले बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, लेकिन जो बेसिक मसाले हैं बस वही हम डाल देंगे इसमें। तो जो हमारा मसाला हमारे पास रखा था धनिया और जीरे का, जो सौंफ का मसाला हम बना के एक रखते हैं, तो उसको हमने थोड़ा सा डाल दिया है और बस इसको फेंट लेंगे। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे क्योंकि पहले से भी फिटी हुई होती, पीसने के समय पे ही मिक्सी में बहुत अच्छे से फिट जाती है। और इससे ना दही भल्ले हों, दही बड़े हों, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, बहुत अच्छे बनते हैं, एकदम कुछ भी सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं कोशिश करती हूँ कि कोई भी किसी भी ऐसी रेसिपी में सोडा ना डालना पड़े जिससे ना बहुत अच्छा स्वाद नहीं आता है, अपने आप ही हो जाती है। और अब हम दही भल्ले की भी तैयार कर देते हैं। तो अभी साबुत जीरा इसमें थोड़ा सा डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे और इसमें डाल देंगे चुटकी भर नमक डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे, ज़रूरत नहीं है इसमें ज़्यादा नमक की। फीके लोग बनाते हैं लेकिन दही भल्ले और हम इसमें ना थोड़ा सा नमक चुटकी भर ज़रूर डाल देते हैं। तो अभी इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। तो सारी रेसिपी एक साथ बनाते जा रहे हैं, इसीलिए एक साथ सारी चीज़ें बनती जा रही हैं। तो थोड़ा सा हमने डाल दिया इसमें नमक, नमक भी ज़रूरी होता है और उसको भी मिला के हमने रख दिया है। तो अभी थोड़ी देर फूलेंगे और इधर कढ़ी भी हमारी काफ़ी पक गई है। और अब इस टाइम पे हम डाल देंगे पकौड़ी। एकदम बढ़िया सी मुलायम पकौड़ी, इतनी मुलायम बनी हुई हैं। तो खाने में ना सभी को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी ये वाली पकौड़ियाँ।
तो पकौड़ी हमने सारी डाल दी, कढ़ी हमारी बढ़िया सी पक गई है एकदम। भाई इसको दो मिनट हम और इस पकने देंगे, क्योंकि पकौड़ी डाली है ना, पकौड़ी अच्छे से हो जाए तो इसको अच्छे से उबाल आ जाएगा, बस हम गैस ऑफ़ कर देंगे। तो उबाल काफ़ी अच्छा आ गया है, पकौड़ी हमारी बढ़िया से फूल जाएँगी और अब हमने गैस ऑफ़ कर दिया, कढ़ी हमारी बनके हो गई है तैयार। तो एक साइड में कढ़ी बन के तैयार हो गई, उसको रख दिया है और उसी कढ़ाई में जिसमें पकौड़ियाँ बनाई थी, इसी में हम बना लेंगे दही बड़े। छोटे छोटे इतने आप देख रहे हैं, इतने छोटे छोटे से हम दही बड़े इसमें पकौड़ियाँ डाल रहे हैं डाल के और फूल के इतने ज़्यादा बड़े बड़े से हो जा रहे हैं। तो डालते जाओ, इसमें फूलते जाते हैं। तो इस तरह से हम दही बड़े दही बड़े भी बना लेते हैं। इतने ज़्यादा फूल गए हैं, एकदम मुलायम, बहुत ज़्यादा बढ़िया से बनने वाले हैं। तो इनको बस बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हम तल लेंगे। तो ये हो गए हमारे दही बड़े। तो फ्राई हो गए हमारे दही बड़े। अब इनको हम लेंगे निकाल। बढ़िया से क्रिस्पी भी हो गए हैं ऊपर से और अंदर से इतने सॉफ्ट मुलायम है और क्योंकि फूल गए हैं। जब फूल जाते हैं तो अंदर से जो सॉफ्टनेस होती है वो आ जाती है, बढ़िया से मुलायम हो जाते हैं एकदम। अभी हम निकाल लेंगे इनको। जो बाकी बची हुई दाल है उससे भी बना लेंगे। तो उधर हमने दही बड़े हमारे तैयार हो गए थे, दही बड़े हमने बना लिए। अब हम लगाएँगे कढ़ी में तड़का। तो हमने डाल दिया इसमें घी घी का तड़का लगाएँगे, देसी घी का। और अब हम इसमें डालेंगे जीरा तो साबुत जीरा डाल देंगे। और साथ में हम डालेंगे राई तो थोड़ी सी हमने राई भी डाली है, राई और जीरे का और हींग, कड़ी पत्ते का हम तड़का लगाएँगे। गैस कर दिया है हमने बंद, क्योंकि तड़का हमारा हो गया है बढ़िया सा तैयार। और अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्ची और कड़ी पत्ते। तो थोड़ा सा लाल मिर्ची डाल दी है कश्मीरी, जिससे कलर बढ़िया सा आ जाएगा और कड़ी पत्ता भी डाल दिया है। तो ये हो गया हमारा कढ़ी तैयार। अब जाके हमारी परफेक्ट कढ़ी तैयार हुई है खाने के लिए, जब तड़का लग गया है तो बढ़िया सी कढ़ी। फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, मज़ेदार लगती है खाने में। जब एक बार ये बनाएँगे तो बार बार इसी को बनाएँगे तो बाकी तरीके से सारे भूल जाएँगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये प्याज वाली, प्याज मसाले की तड़के वाली बढ़िया सी कढ़ी हमारी खाने के लिए एकदम रेडी हो गई।
थोड़ा सा हम तड़का ना मिक्स कर देंगे कढ़ी में। और अब हमने दही जो बड़े थे वो तो हमने बना के रख लिए हैं, तड़का लगा दिया कढ़ी में। और अब हम दही में फुलाएँगे। तो दही हमने ये घर में जमाया हुआ दही है, घर में जमा दिया था दही। और अभी हम ना दही को फेंट लेंगे थोड़ा सा दूसरे बाउल में इसको ट्रांसफ़र करेंगे दही और फेंट लेंगे। तो जितनी हमें ज़रूरत है उतना हम दही डाल देंगे, क्योंकि पानी भी इसमें मिलाना है। और दही को हम फेंट लेंगे अच्छे से, जिससे बिल्कुल भी एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा हो जाए और एक भी इसमें कहीं भी गांठ कुछ भी ना दिखे, बढ़िया सा दही हमारा तैयार हो जाए। एकदम बढ़िया परफेक्ट दही जब तैयार हो जाता है ना तो दही बड़े भी अच्छे लगते हैं। और अब हम इसमें मिला देंगे पानी, क्योंकि दही जो बड़े होते हैं ना तो वो सोख लेते हैं जो पानी होता है ना, सोख लेते हैं। नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अनुसार, क्योंकि हमने पहले भी बड़ों में डाल दिया दही बड़े जो हमने बनाए हैं, दाल के बड़े तो उसमें भी दही भल्ले जिसको कहते हैं, उसमें भी हमने मिलाया था। तो अभी इसमें हम मसाले थोड़े से मिला देंगे। भुना जीरा पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा काली मिर्च वाला और लाल मिर्ची मिला देंगे। थोड़ा सा सौंफ का मस पिसी हुई सौंफ भी मिला देंगे। तो धनिया पाउडर, सौंफ, भुना जीरा पाउडर मिला दिया। थोड़ी सी काली मिर्च भी इसमें डाल दी, लाल मिर्ची भी डाल दी और अब हम डाल देंगे दही बड़े। तो हम डा, इसमें डायरेक्ट दही बड़े डालेंगे, जिससे ना एकदम जब दही गाढ़ा हो जाएगा, सोख लेंगे सारा इसका जो पानी है ना तो हमारे सोख लेंगे और फिर हम ना इसमें बढ़िया सा हमारा गाढ़ा दही तैयार हो जाएगा। तो कभी भी पानी में भिगा के दही दही बड़े नहीं डालते हैं और इसी तरह से डायरेक्ट डाल देते हैं ना तो इससे जब फूल के निकलते हैं ना तो बहुत ज़्यादा फूल जाते हैं बढ़िया से, इतने ज़्यादा मुलायम हो जाते हैं। और अब हम लगा देंगे इसमें तड़का। तो तेल लिया है इसमें और तड़का लगा दिया जीरे का, जीरा का तड़का और तेल में डाल के सरसों के तेल का तड़का हमने लगाया, हींग और जीरे का। जो दियाली होती है ना, इसमें जो तड़का लगाया जाता है ना, वो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो इस तरह से हमने निकाल दिया है, अभी हम निकाल देंगे इसकी दियाली। तो आप ढक के रख देंगे तो हमारे दही भल्ले भी दही बड़े हो गए हैं तैयार। तो ये दही बड़े हमारे खट्टे वाले जो दही बड़े हैं, ये इस तरह से तैयार हुए हैं। उसमें डाल दिया, ऊपर से हमने थोड़ा सा खाने के लिए तैयार किया है तो इसमें थोड़ा सा हमने मिर्ची भी और डाल दी, थोड़ा सा मसाले और डाल दिए ऊपर से। और अब हम दही भल्ले भी फुला देते हैं, तो दही भल्ले भी हमने बना लिए थे। और ये मीठा दही है, चीनी वाला दही।
तो इनको हम पानी में डाल के थोड़ा सा इस तरह से हम भिगा के निकालेंगे, क्योंकि ये वाला दही चाहिए होता है बहुत गाढ़ा, एकदम जमा हुआ सा दही चाहिए होता है। ठंडा इसको हमने रख दिया था फ्रिज में तो हो गया है ठंडा, और अब इसीलिए इसमें अब हम थोड़ा सा भिगो के अच्छे से इसमें दही बड़े इसमें जो है ना भले ये इनको डालेंगे और इसको अच्छे से डुबा देंगे, इनमें मिक्स कर देंगे और बस ये पाँच मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे, दही भल्ले हमारे हो जाएंगे खाने के लिए तैयार। तो धीरे धीरे सारी रेसिपी हमने तैयार कर ली है। राइस भी हमारे बन गए हैं, तो चावल भी हमने बना लिया है और आटा भी लगा के रख देते हैं। खाने के समय तुरंत ही रोटियां बना लेंगे, नहीं तो फिर ना बना के रख दो तो फिर ठंडी हो जाएंगी, फ़ायदा नहीं है। तो मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।